रोहिट से उल्चे कुलदीप रिव्यू नहीं लेने पर हुई जबर्दस बहंस तो दोस्तों, इंगलेंड की बल्ले बाजी के दुरान सभी उस ताइम शौक में आ गए जब रोहिट शर्म और कुलदीप यादव ग्राउंड पर ही एक दूसरे से बहंस करने लग पड़े तो रसल हुआ यूँ कि जस्पृत पुम्रा की एक बॉल जैक क्रोली के बल्ले के करीब से होकर विकट कीपर केस भरत के हाथों में चली गई टीम मीडिया ने इस टाइम आउट की अपील की लेकिन अंपायर ने इसे नौट आउट करार दिया जिसके बाद कुलदीप यादव ने रोहिट को DRS लेने के लिए काफी कनवेंस किया और दोनों के बीच इस डिसीजन को लेकर नोगचोक होती हुई भी दिखी आखिर में रोहिट ते अपने दिल की ही सुनी और DRS नहीं लिया जिसके बाद जब रीपले दिखाया गया तो बॉल और बल्ले की वीच कोई भी संपर्क नहीं दिखा जिस पर रोहिट कुलदीप को देखकर उन्हें टीज करते नजर आए क्योंकि रोहिट का DRS नहीं लेने का डिसीजन आखिर कार सही साबित हुआ